Hey everyone, once again welcome back to my YouTube channel. And आज का जो video है वो काफ़ी ज़्यादा अलग लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए कि सर ऑलवेज यही चीज़ होती है कि जब भी हम stock market में ट्रेड करने जाते हैं किसी भी स्टॉक में एंड जब भी भी हम STOP LOSS लगाते तो हम हमारा ऑलवेज STOP LOSS जो है वो HIT हो जाता है। चलो ये बात तो ठीक है, लेकिन उसके बाद ऑलवेज स्टॉक की प्राइस जो है वो ऊपर चली जाती है। सो ऐसा हमारे साथ ऑलवेज क्यों होता है? सो, एक राज की बात बताऊँ, मुझे तो लगता है कि आपका जो स्टॉक है ना वो जानबूझ के आपका STOP LOSS HIT कराता है ताकि आपका लॉस हो जाए एंड उसके बाद स्टॉक की प्राइस ऊपर चली जाती है। अगर आप गूगल या यूट्यूब पे जब भी सर्च करते हो तो आपको बहुत सारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज मिल जाती है, आपको काफ़ी काफ़ी डिफरेंट मेथड्स भी प्रोवाइड की जाती है। लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट मेथड जो होती है जिसको बोला जाता है STOP LOSS, वो आपको कहीं पर भी नहीं सिखाया जाता कि प्रॉपर STOP LOSS कहाँ पे रखा जाता है। एंड अगर आपको प्रॉपर STOP LOSS रखना नहीं आता तो डेफिनेटली आप stock market में कंसिस्टेंट प्रॉफिट नहीं बना सकते। वाई? Because अगर आपके हाथ में STOP LOSS, आपका लॉस ही कंट्रोल में नहीं है तो आप किस तरह से stock market में प्रॉफिट बना सकते हैं? Because profit कितना बनाना है वो मार्केट के हाथ में है, ठीक है, लेकिन लॉस कितना हमें कंट्रोल में रखना है वो आपके खुद के हाथ में है। सो अगर आपको आपका लॉस जो उसको कंट्रोल करना नहीं आता तो आप डेफिनेटली stock market में प्रॉफिट नहीं बना सकते। बट फिकर नॉट, आज मैं आपके लिए एक ऐसी STOP LOSS की स्ट्रेटेजी लेके आया हूं। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको यूट्यूब या तो गूगल पे कहीं पर भी ये स्ट्रेटेजी नहीं मिलेगी, क्योंकि जो बड़े-बड़े प्लेयर्स है वही सिर्फ ये स्ट्रेटेजी को जानते हैं और वही लोग ये जो STOP LOSS की मेथड उसको इम्प्लीमेंट करते हैं अपने ट्रेड्स में। सो ये जो मेथड वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट एंड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो ये मेरा रिक्वेस्ट है कि इस video को पूरा देखिएगा, कहीं पर भी video को बीच में से छोड़कर डायरेक्टली वो चीज़ को इंप्लीमेंट करने मत भाग जाना, because method को पूरा सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक छोटी सी गलती भी आपके पैसों का लॉस करवा सकते हो। सो I would suggest कि आपको पूरा video जो है उसको कंप्लीट देखना है। तो video को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाके उसको सब्सक्राइब कीजिए एंड साथ में वो बेल आइकन को भी दबाइएगा, क्योंकि मैं investment related, stock market related काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स एंड काफ़ी ऐसी स्ट्रेटेजीज लेकर आता हूं जिसमें आपकी जो वेल्थ है, आपका जो फाइनेंशियल फ्रीडम है वो अचीव हो सके। So without wasting your time, मेरा नाम है Smit Thakkar, I am your financial architect. Let's begin the video. तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे कॉमन STOP LOSS Strategy के बारे में। जो भी बड़े-बड़े stock market influencers है या तो फिर जो भी बड़े-बड़े stock market trainers है, वो एक कॉमन STOP LOSS method आपको सिखाएंगे कि आपको 2 से 3% जितना ही STOP LOSS रखना है। मतलब कि अगर जितनी भी अमाउंट आप इन्वेस्ट कर रहे हो उस पर आपको 2 से 3% तक का ही लॉस झेलना है। आफ्टर that आपको जो आपकी पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर देनी है। सो एक एग्जांपल लेते हैं कि let's assume आप 1 लाख रुपीस को किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो। सो आपको ये सिखाया जाता है कि उसमें आपको 2000 से लेकर 3000 तक का ही STOP LOSS रखना है, उससे ज़्यादा आपको STOP LOSS नहीं रखना है। सो इसमें चीज़ क्या होगी कि आपके स्टॉक की प्राइस जैसे ही नीचे आएगी एंड जैसे आपका 3000 का लॉस होगा वहां से आपकी जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ हो जाती है।
इसी वजह से मैक्सिमम केस में लोगों के STOP LOSS HIT होते हैं एंड उसके बाद स्टॉक की प्राइस ऊपर चली जाती है। Why? Because market don't know what is two percent और थ्री परसेंट। मार्केट आपके दो या तीन परसेंट के हिसाब से वर्क नहीं करता। मार्केट को नहीं पता होता कि भाई मैं यहाँ पे ये जो बंदा है उसका थ्री परसेंट पे STOP LOSS है, सो मुझे ये प्राइस जो है वहाँ पे नहीं लेके जानी। नो, मार्केट हमारे हिसाब से वर्क नहीं करता, जबकि हमें मार्केट के हिसाब से वर्क करना है, ठीक है। इसी वजह से मैक्सिमम केस में लोगों का लॉस होता है। सो ये टू परसेंट, थ्री परसेंट जो मेथड है उसको आपको भूल जाना है, बिकॉज मार्केट हमारे हिसाब से वर्क नहीं करता। सो वो जो बेस्ट स्ट्रेटेजी है STOP LOSS की, उसके लिए हमें जाना पड़ेगा मेरी लैपटॉप स्क्रीन पे। So let's go.
सो, अभी मैं सिखाऊंगा आपको बेस्ट STOP LOSS Strategy के बारे में, लेकिन STOP LOSS कैसे रखना है, कहाँ पे रखना है, उससे पहले ये जान लेते कि STOP LOSS का एक्चुअल में इंपॉर्टेंस क्या है। लेट्स एज्यूम दो लोग हैं, A person and B person. Okay, दोनों लोग stock market में ट्रेड करते हैं, जिसमें से जो ए पर्सन है वो विदाउट STOP LOSS काम करता है एंड जो बी पर्सन है वो STOP LOSS लगा के अपना जो ट्रेड है उसको एग्जीक्यूट करता है। एंड लेट्स एज्यूम दोनों का जो सक्सेस रेट है वो फिफ्टी परसेंट है, मतलब कि उन, उनके जो दस में से पांच ट्रेड्स होते हैं उसमें वो प्रॉफिट करते हैं एंड, uh, जो भी पांच ट्रेड्स है उसमें उनके लॉस होते हैं। सो यहाँ पे दोनों का जो विनिंग रेट है वो लेट्स एज्यूम फिफ्टी परसेंट है। अभी with stop loss and without stop loss में क्या डिफरेंस है, उसमें आपके कैपिटल पे कितना इफेक्ट होता है, आइए वो जानते हैं। सो लेट्स एज्यूम यहाँ पे सबसे पहले ए बंदा है जो दस ट्रेड्स करता है, ठीक है, उसको मैं कर देता हूं टेन ट्रेड्स। ओके, अभी ये जो पर्सन है वो अभी stock market में दस ट्रेड कर रहा है एंड उसकी जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो फिफ्टी परसेंट है, मतलब कि आधे ट्रेड्स में वो प्रॉफिट करता है, आधे ट्रेड्स में वो लॉस करता है। अभी यहाँ पे चीज क्या होगी कि ये जो ए पर्सन है वो STOP LOSS नहीं लगाता अपने ट्रेड्स में, सो उसमें ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि उसका जो लॉस है उसकी भी कोई लिमिट नहीं, बिकॉज उसने कहीं पर भी अपने लॉस को कंट्रोल नहीं किया। सो उसने जितना इन्वेस्टमेंट किया है वो पूरी इन्वेस्टमेंट अमाउंट ही उसका एक risk कैपिटल भी हो सकती है, वो उतना लॉस भी कर सकता है, ठीक है। सो लेट्स एज्यूम ये जो बंदा है वो, अ, मार्केट में वन लाख रुपीस को लेकर उतरा है, ठीक है, एंड अभी वो अपने दस ट्रेड्स को यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगा। लेट्स एज्यूम पहले ट्रेड में उसको फाइव थाउजेंड रुपीस का प्रॉफिट हुआ, दूसरे ट्रेड में उसको सिक्स थाउजेंड रुपीस का प्रॉफिट हुआ। नाउ लेट्स एज्यूम वो बंदे को लॉस हो रहा है, उसका सबसे पहले फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीस का लॉस हुआ, अगेन उसने सेवन थाउजेंड रुपीस का लॉस किया, आफ्टर दैट अगेन वो बंदा प्रॉफिट कर रहा है थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीस का, आफ्टर दैट अगेन उसने एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड का लॉस किया, नाउ अगेन उसने टेन थाउजेंड रुपीस का प्रॉफिट किया, उसके नेक्स्ट ट्रेड में अगेन वो सेवन थाउजेंड का लॉस करता है, ठीक है, अगेन उसने फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीस का प्रॉफिट किया and now last but not the least again वो बंदा जो है वो सिक्स थाउजेंड रुपीस का लॉस करता है। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमने फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी को यहाँ पे पकड़ा हुआ है। सो आफ्टर दिस टेन ट्रेड्स अगर देखा जाए तो उस बंदे का टोटल यहाँ पे समेशन बनता है माइनस फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड।
उसने एट दी एंड 10 ट्रेड्स के बाद चार हजार चार सौ रुपए का लॉस किया एक्चुअली में। वाई? बिकॉज ये बंदा जो है उसने अपने कैपिटल पे लॉस को कंट्रोल नहीं किया था। सो 50% यहाँ पे सक्सेस रेट होने की वजह से, इवन यहाँ पे Stop Loss ना लगाने की वजह से वो बंदा एट दी एंड तो लॉस करता है। लेट्स एज्यूम अगेन उसके सामने बी पर्सन है, उस वो भी 1 लाख रुपीस की कैपिटल लेके मार्केट में उतरता है। नाउ लेट्स सी कि यहाँ पे चीज क्या होती है। लेट्स एज्यूम अगेन उसका भी यहाँ पे 5000 रुपीस का प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे बी पर्सन का अगेन 6000 रुपीस का प्रॉफिट आया, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे ए पर्सन ने अपने लॉस को कंट्रोल नहीं किया था, यहाँ पे बी पर्सन अपना Stop Loss लगा के बैठा है। सो यहाँ पे उसका सिर्फ 2000 रुपीस का ही प्रॉफिट हुआ। आफ्टर दैट यहाँ पे जो 7000 का प्रॉफिट हो रहा था, यहाँ पे लेट्स एज्यूम उसका 3000 का ही प्रॉफिट हो रहा है। अगेन यहाँ पे वो 3500 का प्रॉफिट बना रहा है। यहाँ पे जो 8900 का ए पर्सन ने लॉस किया था, वाई? बिकॉज उसने अगेन Stop Loss नहीं लगाया था, यहाँ पे उसका सिर्फ 2000 का ही लॉस होता है। अगेन यहाँ पे उसका 10,000 रुपीज का प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे अगेन उसका लेट्स एज्यूम 2500 रुपीज का Stop Loss HIT हुआ, यहाँ पे अगेन वो 5500 का प्रॉफिट करता है एंड यहाँ पे अगेन उसका 1500 का ही लॉस होता है। वाई? बिकॉज यहाँ पे बी पर्सन अपने हर एक ट्रेड में Stop Loss लगाता है। सो अगर मैं यहाँ पे देखूँगा सो एट द एंड वो जो बंदा है वो 19,000 रुपीज का एक्चुअली में प्रॉफिट बनाता है। ठीक है, सो ये पावर है Stop Loss का। वाई? बिकॉज जब आप Stop Loss लगाते हो फिर चाहे आपका सक्सेस रेट इतना कम क्यों ना हो, एट द एंड आप प्रॉफिट ही निकालते हो। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग जो भी बड़े-बड़े stock market इन्वेस्टर्स है उनका जो सक्सेस रेट है वो हार्डली 60 टू 65% होता है, लेकिन वो सबसे ज्यादा बाजी मार जाते हैं Stop Loss के केस में। They know how to control the loss, so उनको पता है लॉस को कैसे कंट्रोल किया जाता है। So I hope now you understand कि भाई ये कैसे होता है। नाउ आई नो मैक्सिमम लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि चलो सर मैंने आपकी बात मान ली, हमने यहाँ पे Stop Loss भी लगा दिए, ठीक है, हर एक हमारे ट्रेड में, लेकिन कई बार क्या होता है कि हमारा Stop Loss HIT होता है एंड उसके बाद अगेन स्टॉक की प्राइस ऊपर चली जाती है, ठीक है। कई बार नहीं, मैक्सिमम केस में यही होता होगा कि यार मैंने Stop Loss लगाया था, Stop Loss को टच करके स्टॉक की प्राइस इतनी ज्यादा ऊपर चली गई कि यार मैं काफी अच्छा प्रॉफिट कमा सकता था, लेकिन एट द एंड मुझे लॉस करना पड़ा। एंड इसी चक्कर में फिर नेक्स्ट ट्रेड में हम Stop Loss नहीं लगाते। वाई? बिकॉज प्रीवियस ट्रेड में हमारे साथ ये घटना हो चुकी है एंड इसी चक्कर में हम हमारी पूरी कैपिटल को मार्केट में रख के आते हैं। सो इस केस में हम क्या गलती करते हैं, ये चीज आपको Stock Market में कोई भी बंदा या कोई भी एनालिस्ट नहीं सिखाएगा जो मैं चीज आपको सिखाता हूं। सो यहां पे पेंट में मैं आपको ड्रॉ करके पूरी सिस्टम समझाता हूं कि चीज क्या होता है। ओके, लेट्स एज्यूम ये एक रेजिस्टेंस लेवल है एंड ये एक सपोर्ट लेवल है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ करके सिखा रहा हूं ताकि आप काफी आसानी से पूरे कॉन्सेप्ट को समझ लोगे एंड ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको कहीं पर भी ऑनलाइन यूट्यूब पर भी सीखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। नाउ लेट्स एज्यूम, uh, ये रेजिस्टेंस है एंड ये सपोर्ट जोन है, ठीक है। एंड लेट्स एज्यूम कोई स्टॉक है जिस जो कुछ इस तरह की मूवमेंट्स दे रहा है, लेट्स एज्यूम लाइक दिस, ऊपर गया, ओके दिस, ओके लेट्स एज्यूम कोई स्टॉक है जिसकी मूवमेंट कुछ इस तरह की है। अभी हमें क्या सिखाया जाता है कि भाई हमें सपोर्ट लेवल पे बाय करना है, ठीक है, एंड रेजिस्टेंस लेवल पे हमें सेल कर देना है किसी भी स्टॉक को। ओके, एंड हम इसी तरह से ट्रेड्स करते हैं। जनरली मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस पे ट्रेड नहीं करता, मैं डिमांड सप्लाई जोन पे ट्रेड्स करता हूं, मैं ऐसे ट्रेड्स को अवॉइड करता हूं, बट वो सेकेंडरी चीज है, वो प्राइस एक्शन की बात है। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम 95% जितने लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेस पे ही ट्रेड्स करते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग जनरली किस तरह के ट्रेड्स लेते हैं कि भाई हमने लेट्स एज्यूम इस पॉइंट पे हमने बाय कर लिया स्टॉक को, ठीक है, लेट्स एज्यूम हमने इस पॉइंट पे स्टॉक को बाय किया एंड हमने जो हमारा STOP LOSS था उसको कुछ नीचे के पॉइंट्स पे, लेट्स एज्यूम यहाँ पे हमारा टू परसेंट है, जो हमें सिखाया जाता है हर जगह पे कि भाई टू परसेंट के लेवल पे आपको STOP LOSS रखना है। लेट्स एज्यूम मैंने यहाँ पे टू परसेंट पे मेरा STOP LOSS रख दिया। अभी यहाँ पे चीज क्या हुई, स्टॉक की प्राइस ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, यहाँ पे उसने रेजिस्टेंस लेवल को तो टच नहीं किया, इवन स्टॉक की प्राइस नीचे गिर गई, हमारा STOP LOSS यहाँ पे टू परसेंट के बेस पे HIT हो गया एंड स्टॉक की प्राइस अगेन ऊपर चली गई। And I know maximum case में हमारे साथ यही होता है। लेट्स एज्यूम यहाँ पे आए स्टॉक की प्राइस, यहाँ पे आपने शॉर्ट सेलिंग किया, ठीक है, यहाँ पे आपने अगेन सेलिंग किया, अगेन यहाँ पे आपने टू परसेंट का एक यहाँ पे आपने कैलकुलेशन रखा हो गया तो फिर थ्री परसेंट का। सो यहाँ पे चीज क्या हुई, स्टॉक की प्राइस अगेन नीचे आई, सपोर्ट लेवल को टच होने की तो बहुत दूर की बात है, अगेन स्टॉक की प्राइस ऊपर चली गई और आपका STOP LOSS यहाँ पे HIT हो जाता है। एंड अगेन आप देखोगे कि भाई स्टॉक की प्राइस जो है वो अगेन नीचे आ गई। सो, हमें लगता है कि यार यहाँ पे कुछ मैनिपुलेशन चल रहा है या तो मार्केट जानबूझ के हमारे STOP LOSS को टच कर रहा है। सी मार्केट को पता नहीं है कि आपका टू परसेंट क्या होता है, आपका STOP LOSS क्या होता है। मार्केट को ही हमें फॉलो करना है, मार्केट हमारे हिसाब से कभी भी नहीं चलेगा। सो, यहाँ पे आपको STOP LOSS कैसे रखना है वो मैं आपको समझाता हूं। एंड ये जो मेथड है वो आपको बहुत ही ध्यान से समझना है। सी ये जो है वो पूरा एरिया है सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन, ठीक है। सपोर्ट रेजिस्टेंस मतलब कि सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन जो होते हैं वहां पे स्टॉक की वॉलेटिलिटी काफी ज्यादा होती है। सी यहाँ पे कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी है, ऑलवेज सपोर्ट रेजिस्टेंस पे स्टॉक की प्राइस जो है वो ऊपर नीचे वॉलेटाइल होती रहती है। सो इस केस में क्या होता है कि जब आप वॉलेटिलिटी के अंदर STOP LOSS रखते हो तो आपके STOP LOSS HIT होने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। सी यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि नॉर्मल ट्रेड्स किस तरह के, नॉर्मल लोग जो होते हैं वो किस तरह की यहाँ पे STOP LOSS को प्लेस करते हैं। अभी अगर मैं होता तो मैं कहाँ पे STOP LOSS रखता, लेट्स एज्यूम मैं यहाँ पे ट्रेड ले रहा हूं, ठीक है, अगेन मैंने यहाँ पे बाय किया, सो मैं यहाँ पे टू परसेंट के बेस पे मैं मेरा STOP LOSS नहीं रखूंगा, मैं यहाँ पे देखूंगा कि भाई सपोर्ट लाइन कौन सा है। सो मैंने यहाँ पे देखा कि भाई हाँ ये सपोर्ट यहाँ पे बन रहा है, सो सपोर्ट के बाहर मैं यहाँ कहीं पर मैं मेरा STOP LOSS रखूंगा, मैं यहाँ पे मेरा STOP LOSS रखूंगा। वाई? बिकॉज मैंने वॉलेटिलिटी के अंदर रखा होता STOP LOSS, तो मेरा STOP LOSS HIT होने की प्रोबेबिलिटी काफी ज्यादा होती। लेकिन मैंने क्या किया कि जहां पे वॉलेटिलिटी जोन है उसके बाहर मैंने यहां पे STOP LOSS रखा।
I know थोड़ा दूर STOP LOSS है, बट यहाँ पे चीज क्या होगी कि यहाँ पे आपका STOP LOSS HIT होने की प्रोबेबिलिटी काफी ज्यादा कम हो जाती है। वाई? बिकॉज आपने, अ, जहाँ पे सबसे ज्यादा प्राइस मूवमेंट थी उसके बाहर आपने STOP LOSS रखा। सेम चीज अगर मैं यहाँ पे बाय करता हूँ सो मेरा STOP LOSS मैं यहाँ पे या कहीं दूर यहाँ पे रखूँगा मेरा STOP LOSS. Why? Because always आपको एक चीज को ध्यान रखना है कि ये जो रेंज है सपोर्ट रेजिस्टेंस की उसके बाहर आपको STOP LOSS रखना है, ताकि क्या होगा कि आपके STOP LOSS HIT होने की प्रोबेबिलिटी काफी ज्यादा कम हो जाती है। Because market don't know what is your, uh, what is 2%, what is 3%। Market तो अपने हिसाब से वर्क करेगा, बट जब आप उसके वॉलेटिलिटी जोन के बाहर रखते हो STOP LOSS, तब आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होता है। ओके, सो ये एक पहली मेथड है जिस, जिसमें आपको STOP LOSS रखने में ध्यान रखना है, ठीक है। इसको हम अभी प्रैक्टिकली भी समझेंगे, बट यहाँ पे अ, इसको, इसके रिलेटेड जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। तो सो ऑलवेज रिमेंबर कि जो सपोर्ट, अ, एंड रेजिस्टेंस जोन है उसके बाहर आपको STOP LOSS रखना है, ना कि उसके अंदर। अदरवाइज मैक्सिमम केस में आपका STOP LOSS HIT होगा एंड स्टॉक की प्राइस ऊपर चली जाएगी। यहाँ पे लेट्स एज्यूम अगर मैं यहाँ पे मेरा STOP LOSS रखता हूँ, ठीक है, ये जो, अ, है यहाँ पे अगर मैं STOP LOSS रखता हूँ, सो नाउ माय क्वेश्चन इज कि यहाँ पे मेरे STOP LOSS HIT होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? बहुत ही कम होगी ऑब्वियसली। वाई? बिकॉज मैंने वॉलेटिलिटी जोन के बाहर रखा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ट्रेड करता हूँ और उसके नजदीक मैं यहाँ पे 2% पे STOP LOSS रखता हूँ तो वहाँ पे मेरे STOP LOSS HIT होने की प्रोबेबिलिटी काफी ज्यादा हो जाती है, बिकॉज मैंने वॉलेटाइल जोन के अंदर STOP LOSS रख दिया है। सो वहाँ पे स्टॉक की प्राइस कभी भी टच कर सकती है मेरे STOP LOSS को। सो ऑलवेज रिमेंबर, आपको वॉलेटिलिटी जोन के बाहर, मतलब कि सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन के बाहर ही आपको STOP LOSS रखना है, ठीक है। ये सबसे पहली चीज है जिसको आपको ध्यान में रखना है। अभी दूसरी जो चीज है वो भी मैं आपको दिखाऊँगा, सो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा स्टॉक के चार्ट पे। सो गाइज ये एक बैंक निफ्टी चार्ट है, one hour, one hour time frame में मैंने चार्ट को ओपन किया है। नाउ लेट्स सी, यहाँ पे मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। सी, आ, ये जो रेंज है वो काइंड ऑफ आप बोल सकते हैं कि एक सपोर्ट रेजिस्टेंस है, जहाँ पे क्या होता है कि स्टॉक की प्राइस जो है वो टच होके नीचे आ जा रही है। ये इंडेक्स है, सो इंडेक्स की प्राइस जो है वो इस रेंज में मूव कर रही है, ठीक है। जस्ट एक एग्जांपल लिया है। अभी यहाँ पे चीज क्या होगी, लेट्स एज्यूम आप यहाँ पे आ, जैसे ही सपोर्ट लेवल को टच होता है आप यहाँ पे बाय करते हो स्टॉक को, एंड यहाँ पे 2% देख के यहाँ पे कहीं पर आप STOP LOSS लगाते हो। तो यहाँ पे चीज क्या होगी कि जैसे ही स्टॉक की प्राइस यहाँ पे नीचे आएगी, यहाँ पे आपका STOP LOSS HIT हो जाएगा, अगेन स्टॉक की प्राइस ऊपर चली गई। सी अगेन यहाँ पे सेम चीज हुई, यहाँ पे आपने STOP LOSS लगाया, अगेन स्टॉक की प्राइस यहाँ पे नीचे चली गई एंड अगेन ऊपर चली गई। सो इस रेंज के बाहर आपको STOP LOSS रखना है, ऑलवेज रिमेंबर, इस रेंज के बाहर आपको STOP LOSS रखना है, ठीक है। आपको ये चीज को ध्यान में रखना है, सबसे पहली चीज। नाउ सेकेंड क्वेश्चन कि अगर क्या होगा, ये तो बात रही कि सपोर्ट रेजिस्टेंस की, ठीक है, कि भाई सपोर्ट रेजिस्टेंस है तब हमें पता चलता है कि भाई हाँ ये रेंज के बाहर हमें STOP LOSS रखना है, कहीं यहाँ पर या तो फिर यहाँ पे। मैं अगर होता तो यहाँ पे इस केस में STOP LOSS रखता मैं इस रेंज के बाहर, लाइक यहाँ पे आई कैन सी यहाँ पे और यहाँ पे, ओके, ये जो रेड लाइन है मैं वहाँ पे मेरे Stop Loss को मार्क करता हूँ। वाई? बिकॉज, uh, मुझे इस रेंज के बाहर रखना है। सो यहाँ पे चीज क्या होगी कि यहाँ पे जब मैं Stop Loss रखता हूँ तब मेरा Stop Loss HIT होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा कम हो जाती है। दैट मींस कि यहाँ से सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल स्टार्ट हुए लेकिन यहाँ तक मेरा Stop Loss HIT नहीं होगा। सो ये जो पूरी रेंज है उसमें मैं मल्टीपल ट्रेड्स करके काफी अच्छा प्रॉफिट्स निकाल सकता हूँ छोटी-छोटी मूवमेंट्स पे, एंड एट द एंड यहाँ पे जाके मेरा Stop Loss HIT होगा। वाई? बिकॉज मैंने इस रेंज के बाहर मैंने यहाँ पे Stop Loss रखा था। सो ये सबसे पहला सिनारियो कि जब, अ, हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस मिलते हैं तब हमें किस तरह से Stop Loss को रखना है, ठीक है। नाउ द क्वेश्चन इज कि अगर कोई रैंडम रेंज होती है जहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं होता, ठीक है, लाइक दिस, अगर इस तरह की मूवमेंट आ रही है, ठीक है, या तो फिर इस तरह की मूवमेंट आ रही है जहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं बनता, ठीक है, सो इस केस में मुझे Stop Loss कहाँ पे रखना है। ओके, सो इस केस में हमें एक इंडिकेटर को यूज करना है। ये एक इंडिकेटर ऐसा है जो जनरली कहीं पर भी सिखाया नहीं जाता, बट वो इंडिकेटर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है Stop Loss को प्लेस करने के लिए। Number one thing. Second thing, जो भी बड़े प्लेयर्स है वो इसी इंडिकेटर के बेस पे अपना Stop Loss रखते हैं, जो है ATR, एवरेज ट्रू रेंज। मैं आपको समझाता हूं उसका मतलब क्या है, वो भी मैं आपको समझाता हूं। ओके, सो अगर आप zerodha अकाउंट यूज कर रहे हो तो उसमें आपको एवरेज ट्रू रेंज पूरा टाइप करना होगा, तभी आपको मिलेगा। So see average true range में जैसे ही क्लिक करूँगा, सी यहाँ पे मुझे वो इंडिकेटर मिल गया। ओके, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है। आप अगर यहाँ पे देखोगे शायद आपको नहीं दिखेगा, दिखेगा, बट मैं आपको बता देता हूं कि ये जो निफ्टी बैंक है उसके वन, वन आवर चार्ट का एटीआर है 125। Now what is the meaning of 125 ATR? ठीक है, मतलब कि जितने टाइम फ्रेम का ये चार्ट है, मतलब कि एक घंटे का चार्ट है, दैट मींस यहाँ पे हर एक कैंडल जो है वो वन आवर की मूवमेंट को यहाँ पे डिस्क्राइब करती है। सो, यहाँ पे अगर निफ्टी बैंक का एटीआर 125 पॉइंट्स है तो उसका मतलब ये बनता है कि एक घंटे में निफ्टी बैंक की जो प्राइस है या तो फिर उसकी जो वैल्यू है वो तकरीबन 125 पॉइंट्स जितनी मूवमेंट देती है, उतना फ्लक्चुएशन होता है। ओके, 125 पॉइंट्स जितना फ्लक्चुएशन होता है। यहाँ पे मैं आप, आपको एक एग्जांपल बताता हूं, जस्ट अ सेकेंड। लेट्स एज्यूम एक स्टॉक है आ, जिसकी जो वन आवर में, ठीक है, वन आवर में उसकी टोटल मूवमेंट कुछ इस तरह की है। लेट्स एज्यूम वो दस रुपए पे स्टॉक था, वो ऊपर गया, पंद्रह रुपए पे स्टॉक आ, आ, आया, अगेन वो नीचे आया, एंड यहाँ पे फाइव रुपीज पे वो स्टॉक कंप्लीट हुआ। ये पूरा वन आवर का let's assume उसका यहाँ पे डेटा है, ठीक है। वन आवर में कुछ उसने इस तरह की मूवमेंट दी, तो इसका एटीआर कितना होगा। सो यहाँ पे सबसे पहले इस स्टॉक ने पांच रुपए की ऊपर मूवमेंट दी and after that again दस रुपए की नीचे मूवमेंट दी। ओके, सबसे पहले पांच रुपया ऊपर गया एंड दस पॉइंट मतलब कि दस रुपया वो नीचे आया। सो फाइव प्लस टेन, सो इसका एटीआर होगा तकरीबन fifteen. Okay, I repeat again, एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं। Let's assume again one hour chart है, हमने देखा कि एक स्टॉक है जिसकी जो मूवमेंट है कुछ इस तरह की है। अगेन स्टॉक था फाइव रुपीज पे। ओके, स्टॉक की प्राइस ऊपर गई, स्टॉक हुआ दस रुपए पे। अगेन स्टॉक की प्राइस ऊपर गई, स्टॉक हुआ थर्टी रुपीज पे, ठीक है। एंड यहाँ पे वन आवर कंप्लीट हुआ, स्टॉक की प्राइस मूवमेंट का वन आवर कंप्लीट हुआ। सो यहाँ पे वन आवर चार्ट जो है वो इसका एटीआर शो करेगा, फाइव से गया वो थर्टी पॉइंट्स तक, मतलब कि उसने एडिशनल ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स की मूवमेंट दी। So the ATR will be twenty five. वैसे ही जो बैंक निफ्टी है वो अभी के टाइम पे तकरीबन एक सौ पच्चीस पॉइंट जितनी मूवमेंट देती है एक घंटे में, उतना फ्लक्चुएशन होता है। That doesn't mean कि वो एक सौ पच्चीस पॉइंट ऊपर जाता है, एक सौ पच्चीस पॉइंट नीचे आता है, नो, वो एक सौ पच्चीस पॉइंट्स की ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके टोटल उतने फ्लक्चुएशन देता है, उतने मोमेंट देता है। सो ऑलवेज रिमेंबर, जब भी आपको Stop Loss रखना है, ठीक है, तो किसी भी स्टॉक में अगर आप देखते हो तो उसमें उसका जो भी एटीआर हो उससे ज्यादा आपको डिस्टेंस पे Stop Loss रखना है, ठीक है। Let's assume अगर मैं बात करूं यहाँ पे, अगर मैं बात करूं एस्कॉर्ट्स की बात करूं, ठीक है, एक एग्जांपल हम ले रहे हैं यहाँ पे। If I talk about Escorts, so Escorts का वन आवर चार्ट जो है वो मुझे शो कर रहा है यहाँ पे fourteen points. And one more thing, आपका जो भी Stop Loss होगा वो डेली चार्ट के हिसाब से रखना है आपको, ठीक है। I repeat, जो भी Stop Loss है वो डेली चार्ट का आपको एटीआर देखना है। सो डेली चार्ट का एटीआर है forty six point sixty five points, मतलब कि एस्कॉर्ट्स जो है वो डेली का एवरेज फोर्टी सिक्स पॉइंट्स जितनी मूवमेंट दिखाता है। सो अगर आप यहाँ पे इस पॉइंट पे बाय कर रहे हो, सो वहां से आपको फोर्टी सिक्स पॉइंट से या तो थोड़ा बहुत आप ऊपर भी आपको यहाँ पे Stop Loss रखना है। मतलब कि अगर मैं यहाँ पे मैं परचेस करता हूं एस्कॉर्ट्स को, तो मैं यहाँ पे फिफ्टी पॉइंट्स नीचे मेरा Stop Loss रखूंगा। हमें उसका एटीआर जो है उससे ज्यादा Stop Loss रखना है। जैसे मैंने बोला कि वॉलेटिलिटी रेंज से बाहर हमें Stop Loss रखना है। सो इस केस में क्या होगा कि आपके Stop Loss HIT होने की प्रोबेबिलिटी काफी ज्यादा कम हो जाती है। ऐसा नहीं होगा कि हंड्रेड परसेंट आपका Stop Loss HIT नहीं होगा, लेकिन जहां पे दस में से आपके छह ट्रेड्स में Stop Loss HIT हो रहे थे, वहीं पे आपके दस में से सिर्फ दो ट्रेड्स में ही शायद आपके Stop Loss HIT हो। सो रिमेंबर, जो भी उसका एटीआर है उससे थोड़ा ज्यादा आपको Stop Loss रखना है। I am talking about normal equity stocks जहां पे आप ट्रेड करते हो उसमें, ठीक है। Now if I talk about Bank Nifty, तो बैंक निफ्टी का जो डेली जो उसका एटीआर है वो है ऑलमोस्ट 564 पॉइंट्स। ओके, 564 पॉइंट्स जितना Stop Loss यहाँ पर, सॉरी उसका उतना एटीआर है। सो अभी इस केस में आपको क्या करना है वो ध्यान से समझिएगा। जब भी हम बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो बैंक निफ्टी की मूवमेंट काफी ज्यादा होती है, ठीक है। एंड इसमें दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, या तो हम अच्छा खासा फंड लेकर मार्केट में उतरे हो ताकि हम अगर दूर Stop Loss रखते तो भी हमें कोई आ, उसमें आ, कोई भी इश्यू नहीं आता, या तो फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काफी लिमिटेड फंड लेकर मार्केट में आए हुए होते हैं। सो, सबसे पहले तो मेरा ये रिकमेंडेशन है कि अगर आपके पास फंड कम है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आपके पास एक्सपीरियंस कम है, so please Nifty bank option trade से दूर रहिए। This is my request. अगर फिर भी आपको करना है दैट्स टोटली फाइन, लेकिन option trade and intraday trade में एक्सपीरियंस का बहुत ज्यादा वैल्यू है। आपके पास uh, शायद कितना भी अच्छा नॉलेज क्यों ना हो, if you don't have experience, यहाँ पे आपको पैसे रख के निकलने पड़ेंगे, ठीक है। बट स्टिल अगर आपको आपके पास कम अमाउंट है, आप कम कैपिटल के साथ अगर यहाँ पे एंटर होते हो ऑप्शन ट्रेड में, specially in index, so Nifty bank में के केस में आपको कम अगर फंड है तो आपको ज्यादा दूर Stop Loss नहीं रखना है। आप एग्जैक्टली एटीआर के थोड़े पॉइंट्स बाहर आप Stop Loss रख सकते हो। स्टिल यहाँ पे द एटीआर इज 464, सो काफी ज्यादा है, तो यहाँ पे आप अपना 3 टू 5% जितना गैप, गैप रख के आप यहाँ पे Stop Loss रख सकते हो। वाई? बिकॉज आपके पास काफी ज्यादा कम फंड है। अदरवाइज अगर मैं मेरी बात करूं तो मैं जो Stop Loss रखता हूं, मैं एटीआर जो होता है स्पेशली निफ्टी बैंक में, उससे डेढ़ गुना ज्यादा डिस्टेंस पे मैं Stop Loss रखता हूं। सो अगर लेट्स एज्यूम यहाँ पे 460 अगर Stop Loss, सॉरी एटीआर है, let's assume, so my stop loss will be around, around 690। Okay, so मेरा जो Stop Loss होगा वो अराउंड 690 पॉइंट्स पे होगा। वाई? बिकॉज एटीआर जो है वो काफी ज्यादा है। नाउ अगर आप स्मॉल पीरियड के लिए ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, आप काफी छोटे टाइम के लिए ट्रेड कर रहे हो, मतलब कि आपको थोड़ा 500-600 रुपये का या 700 रुपये का प्रॉफिट मिलके आपको वहां से एग्जिट कर लेना है, जो मैं ज्यादा प्रिफरेबल आपको, आ, मैं करूंगा कि वो ज्यादा प्रिफरेबल है। सो उस केस में आप वन आवर एटीआर चार्ट को यूज कर सकते हो in terms of Nifty bank, ठीक है। Here I am talking about Nifty bank में आप वन आवर चार्ट को भी यूज कर सकते हो, जिसमें सिर्फ 125 पॉइंट ही एटीआर है। सो यहाँ से आप डेढ़ गुना ज्यादा डिस्टेंस पे आप Stop Loss रख सकते हो। बट यहाँ पे कंडीशन ये है कि जैसे आपको प्रॉफिट मिलता है आपको यहाँ से एग्जिट कर लेना है। सो फ्रेंड्स ये दो मेथड है जिसको सबसे ज्यादा यूज करते हैं जो बड़े प्लेयर्स है, इसी वजह से उनके Stop Loss ज्यादा केस में HIT नहीं होते एंड हमारे मैक्सिमम केस में HIT हो जाते हैं। एंड कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो लोग होते हैं खतरों के खिलाड़ी बिना STOP LOSS के डायरेक्टली STOCK MARKET में उतर पड़ते हैं। सो आई वुड सजेस्ट कि stop loss is very much important, जिसका एग्जांपल हमने क्लियरली यहाँ पे देखा कि एक बंदा STOP LOSS रख रहा है, दूसरा बंदा STOP LOSS, सॉरी एक बंदा STOP LOSS यहाँ पे नहीं रख रहा है, यहाँ पे ये बंदा रख रहा है, दोनों के प्रॉफिट सेम है लेकिन लॉस में काफी ज्यादा डिफरेंस है। बी वाला बंदा स्मार्ट है, उसने अपने लॉस को कंट्रोल में रखा है, इसी वजह से वो सबसे ज्यादा प्रॉफिट करके बाहर निकला। सेकेंड थिंग कि जो भी आपको STOP LOSS रखना है उसको आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के बाहर रखना है, वॉलेटिलिटी लेवल के बाहर रखना है। एंड अगर आपको कहीं पर भी सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं दिखते उस केस में आपको एटीआर इंडिकेटर को यूज करना है जो फ्लक्चुएशन शो करता है। So friends I hope now you understand how to place the stop loss. अगर इसमें कोई भी डाउट है सो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप डाउट पूछ सकते हैं। I will definitely make sure कि आपका जो भी क्वेश्चन उसका मैं आंसर आपको दे सकूँ। एंड आई होप कि ये जो video है वो काफी ज्यादा वैल्यूएबल रहेगा, बिकॉज स्ट्रेटेजी तो आपको बहुत सारे लोग सिखा देंगे, चाहे वो काम करे या ना करे, लेकिन सिखाने वाले आपको बहुत ज्यादा मिल जाएंगे। बट लॉस को कैसे कंट्रोल करना है वो बहुत ही कम लोग सिखाते हैं। एंड जो भी लोग सिखाते हैं वो 2-3% वाला फंडा सिखाते हैं, which is totally wrong because market don't know what is 2%, what is 3%, वो अपने हिसाब से ही चलेगा। So friends I hope now you understand कि STOP LOSS को कैसे रखना है। अगर आपको आज का video पसंद आया तो आपको इसको कर देना है लाइक, एंड हो सके उतना ज्यादा आपको इसको शेयर करना है ताकि आपके थ्रू किसी और का भी लॉस कम होगा, शायद उसका उसके पैसे भी बच जाएंगे। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye, stay healthy and stay wealthy, take care.